बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम प्यारे बच्चों, कैसे हैं आप? यकीनन खैरियत से होंगे, दिल लगाकर पढ़ाई कर रहे होंगे। मैं हूं आपकी मौलमा मिस आयशा नवाज़। हम जमात दोम की उर्दू पढ़ रहे हैं। सबक नंबर नौ का हमने आगाज़ कर रखा है, जिसको हम तीन हिस्सों में पढ़ चुके हैं। आज हम इस सबक का चौथा हिस्सा पढ़ेंगे। सबक का उन्वान है उफ़ ये कूड़ा करकट। आज आपके पास हासिल तालुम है अपनी ज़ात, घर, इलाके और इर्द गिर्द के बारे में बात कर सकें। सबक के आगाज़ से पहले हम इस्लामी नुक्ता नज़र देखते हैं। सूरा बकरा की आयत 222 में अल्लाह ताला फरमाते हैं कि बिलाशुबा अल्लाह ताला तौबा करने वालों और तहारत इख्तियार करने वालों को पसंद करता है। सूरा बकरा में अल्लाह ताला ने फरमाया है कि अल्लाह ताला किन दो किस्म के लोगों को पसंद करते हैं, एक तो जो तौबा करने वाले हैं और दूसरा जो तहारत इख्तियार करने वाले हैं। तहारत इख्तियार करने से मुराद है पाकीज़गी इख्तियार करना। तहारत इख्तियार करने से मुराद है पाकीज़गी इख्तियार करना, यानी सफाई सुथराई इख्तियार करना। तो अगर हम साफ़ सुथरे रहते हैं और तौबा करते हैं तो अल्लाह ताला बहुत पसंद करते हैं। दोहराई में आपके पास सवाल है कि आप सबक का पहला निस्फ पढ़ चुके हैं, बताएं कि आपने इससे क्या सीखा। कल आपने देखा था, कल आपने पढ़ा था कि सारा जो एक छोटी सी बच्ची है वो स्कूल से वापस आ रही थी, तो उसके साथ क्या हुआ, तो आपने उससे क्या सबक हासिल किया, क्या सीखा। आप वीडियो को रोकें और अपने मुअल्लिमीन को बताएं। जी तलबा, आपने सीखा कि गंदगी की वजह से, कूड़े की वजह से एक छोटी सी बच्ची को कितनी परेशानी उठानी पड़ी। कबल अज़ पढ़ाई में आपको ये दो सवालात दिए गए हैं, कचरा कहाँ फेंकना चाहिए, हमारी सड़कें साफ़ कैसे रहेंगी। आप वीडियो को रोकें, इन दोनों सवालात के जवाबात दें। जी तलबा, कचरा कहाँ फेंकना चाहिए? कचरा यकीनन कूड़ादान में फेंकना चाहिए। और इसी तरह हमारी सड़कें कैसे साफ़ रहेंगी? हमारी सड़कें इसी सूरत में साफ़ रह सकती हैं कि अगर हम घरों का कचरा कूड़ादान में फेंकें। हर इलाके में बड़े बड़े कूड़ा कूड़ादान रखे गए हैं, उन्हीं के अंदर हमें कूड़ा फेंकना चाहिए। अगर हम कूड़े को, कचरे को सड़कों पर फेंकेंगे तो फिर इसी तरह से हम मसाइल का शिकार रहेंगे। तो तकलीफ़ से, परेशानी से बचने के लिए और दूसरों को इससे बचाने के लिए हमें ये करना है कि हम कचरा कूड़ादान में ही फेंकें। आज अब सबक का दूसरा निस्फ पढ़ेंगे।
मैं आपके लिए सबक की बुलंद खानी करती हूँ, आप तवज्जो से सुनिए। सारा, अम्मी हम बाहर की सफाई का ख्याल कैसे रख सकते हैं? अम्मी, ये तो बहुत आसान है बेटी, देखो हमें बस इन बातों पर अमल करना है। गाड़ी में खाते पीते हुए कचरा बाहर ना फेंकें। यानी अगर आप गाड़ी में कहीं जा रहे हैं और आप जो भी खाते हैं या पीते हैं तो उसका डिब्बा या उसका रैपर, उसका कागज़ गाड़ी से बाहर सड़क पर ना फेंक दें। उसे अपने पास गाड़ी के अंदर ही एक लिफाफे में, एक पैकेट में बंद करके रखें और जब आप गाड़ी से उतरें, आप घर गए हैं या आप कहीं भी गए हैं, वहाँ पर यकीनन कोई ना कोई कूड़ादान मौजूद होगा, आप उस कचरे को उसके अंदर फेंकें। तो पहली बात जो आपने सीखी, गाड़ी में खाते पीते हुए कचरा बाहर ना फेंकें। कचरा हमेशा कूड़ादान में डालें। अपने घरों का कचरा सड़क पर फेंकने की बजाय उसे मुनासिब तरीके से ठिकाने लगाएं। यानी घरों के कचरे को सड़क पर ना फेंकें, बल्कि कूड़ादान या कचरा फेंकने के लिए जो ख़ास जगह है वहीं पर कचरे को फेंका जाए। ज़्यादा से ज़्यादा दरख्त और पौधे उगाएं। आलूदगी को और गंदगी को रोकने के लिए, माहौल को साफ़ सुथरा रखने के लिए ज़्यादा से ज़्यादा पौधे और दरख्त लगाना बहुत ज़रूरी है। सारा, ठीक है अम्मी, मैं ये बातें कल स्कूल में सब बच्चों को बताऊंगी ताकि कोई भी सड़क पर कचरा ना फेंके और हमारी सड़कें साफ़ सुथरी रहें। तो बच्चों, आपने सीखा कि हम अपने घरों से बाहर की सफाई को किस तरह से रख सकते हैं। आप इन तमाम इन तमाम बातों पर आप अमल करेंगे तो हमारी सड़कें और हमारी गलियां भी साफ़ सुथरी रहेंगी। इनफिरादी सरगर्मी में आपको दो सरगर्मियां दी गई हैं। सफाई से मुतल्लिक कुरान मजीद से कोई आयत या हदीस मुबारक का चार्ट बनाएं। पूरा हफ्ता अपने जूते और कमरा खुद साफ़ करें और पेंट के खाली डब्बे से कूड़ादान बनाकर अपने कमरे में रखें। आपने ये दो काम करने हैं। पहला काम आपने ये करना है कि सफाई के मुतल्लिक कोई हदीस या आयत का एक चार्ट बनाना है। एक एक चार्ट पर आप उसे खुशखत तहरीर करेंगे और जमात में लेकर आएंगे। सबसे खूबसूरत चार्ट को जमात में आवेज़ां किया जाएगा और बाकी तमाम तलबा अपना चार्ट अपने घर में आवेज़ां करें। इसी तरह दूसरा काम जो आपने करना है कि पूरा हफ्ता आपने अपना कमरा और अपने जूते, अपने कपड़े, हर चीज़ को खुद साफ़ करना है, समेट कर रखना है, मुनज़्ज़म तरीके से रखना है और पेंट के किसी खाली डब्बे से एक कूड़ादान बनाकर आपने अपने कमरे में रखना है ताकि आपने जो भी कचरा फेंकना हो वो उसके अंदर फेंकें।
इसके बाद आपके पास गिरोही सरगर्मी है। स्कूल में हफ्ता सफाई का इनकाद करें और इस बात को यकीनी बनाएं कि तमाम तलबा इसमें अमली तौर पर शरीक हों। आपके पास गिरोही सरगर्मी ये है कि आप पूरा हफ्ता जो है वो हफ्ता सफाई मनाएंगे और तमाम तलबा इसमें शरीक होंगे। अपने करना ये है कि मुख्तलिफ़ गिरोह जो हैं जमात को मुख्तलिफ़ गिरोहों में तकसीम कर लेंगे और हर गिरोह जो है वो स्कूल की सफाई का जायज़ा लेगा और जहाँ पर कचरा होगा उसे उठाएगा, स्कूल को साफ़ सुथरा रखेगा। मश्क में आपको सवाल दिए गए हैं कि आपके पास पहले ज़ुबानी जवाब देने के लिए सवाल है। अपने दोस्त को सफाई का सफाई के काम करने का कहें और सेहत के लिए नुकसानदेह चीज़ों से मना करें। आपने तीन जुमलों में अपने दोस्त को सफाई के काम करने का कहना है और जो चीज़ें सेहत के लिए नुकसानदेह हैं उनसे रोकना है। आप जानते हैं कि यहाँ पर अमर और नहीं के जुमलों की बात हो रही है, तो आपने अमर और नहीं के जुमले इस्तेमाल करते हुए अपने दोस्त को इन दोनों कामों का हुक्म देना है। इसके बाद आपके पास इंतखाबी सवालात हैं, आपने दुरुस्त जवाब का इंतखाब करना है। हमें साफ़ रखने चाहिए कपड़े, बाल या दोनों। गंदगी इर्द गिर्द के माहौल को करती है साफ़, गंदा, अच्छा। आप दुरुस्त जवाब का इंतखाब करेंगे। इसके बाद आपके पास तहरीरी जवाबात के लिए सवालात हैं, जुज़ नंबर चार और पाँच करेंगे। हम घर के बाहर की सफाई का ख्याल कैसे रख सकते हैं? इस सबक से आपने क्या सीखा? इसके बाद आपके लिए Worksheet बनाई गई है जिसमें चंद सवालात दिए गए हैं। आप Worksheet को घर से मुकम्मल करके लाएंगे। इसके साथ आपके पास घर के लिए एक और काम है। घर में आप सफाई कैसे रखते हैं? वालिदैन की मदद से पांच जुमले तहरीर करें। आपके घर में सफाई का इनकाद किस तरह से किया जाता है, आप अपने वालिदैन की मदद से पांच जुमले तहरीर करेंगे। तो बच्चों, ये हमारा आज का सबक था। कल हम इसी सबक के अगले हिस्से में मिलेंगे। तब तक अपना ख्याल रखें। अल्लाह हाफिज़। शुक्रिया।